तो यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएससी के डेली चार्ट पे। तो गाइज सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि ये कंपनी अभी कौन से ट्रेंड के अंदर ट्रेड कर रही है। मेरा मतलब है कि ये कंपनी अभी अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में। तो देखो गाइज, ये कंपनी अभी अपनी 200 की मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रही है, मतलब कंपनी अभी ऑफिशियली अप ट्रेंड में है। तो अभी अगर इस कंपनी की चार्ट को ध्यान से देखा जाए तो यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो कि इस कंपनी ने आठ सौ साठ रुपये के आसपास अपनी लास्ट 52 वीक हाई हिट करने के बाद ऊपर के लेवल से दो बार हाई वीक रिजेक्शन फेस किया एंड दो बार हाई वीक रिजेक्शन फेस करने के बाद ये कंपनी अभी करेंटली आठ सौ रुपये के नीचे ट्रेड कर रही है। एंड स्पेशली पिछले कुछ दिनों से ये कंपनी एक ही रेंज के अंदर साइडवेज ट्रेड कर रही है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो अभी अगर इस कंपनी की कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क किया जाए तो सबसे पहले मैं सपोर्ट से शुरू करता हूँ। तो देखो, ये कंपनी अभी जहाँ पे ट्रेड कर रही है उसकी सबसे क्लोजेस्ट सपोर्ट बेस सपोर्ट बेस निकल के आ रही है सात सौ साठ रुपये के आसपास। तो अभी आप लोग सात सौ साठ रुपये तक की फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो from this company. And by chance high selling pressure के चलते अगर ये कंपनी सात सौ साठ रुपये के सपोर्ट बेस से भी स्लिप कर जाती है तो उसके बाद आप लोग अप्रॉक्सीमेटली सिक्स फोर्टी रुपीज़ तक की फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो, जो कि इस कंपनी की अप्रॉक्सीमेट 52 वीक लो भी है, जैसे कि आप आप लोग साफ देख सकते हो। तो देखो, अभी इससे नीचे गिरने की चांस तो कम है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन चांस बहुत ही ज़्यादा कम है। तो इसके नीचे की लेवल मैं नहीं दिखा रहा हूँ। बाई चांस अगर ये कंपनी इसके नीचे गिर जाती है, मतलब अपनी लास्ट 52 वीक लो से भी अगर ये कंपनी नीचे क्लोजिंग कर देती है, तो मैं उसके ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि आप लोग कहाँ तक की फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हो from this company. As of now don't worry about it. तो अभी अगर इस कंपनी की टारगेट या तो फिर रेजिस्टेंस जोन्स के बारे में बात करें तो एक साफ रेजिस्टेंस जोन आठ सौ साठ रुपये के आसपास है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो। बाकी सेकेंड रेजिस्टेंस जोन जो है वो अप्रॉक्सीमेटली थाउजेंड रुपीज़ के आसपास निकल के आ रही है, जो कि इस कंपनी की एक स्ट्रॉन्ग साइकोलॉजिकल लेवल भी है एंड उसके साथ साथ सेकेंड टारगेट भी है। अगर ये कंपनी इससे ऊपर चली जाती है तो मतलब यहाँ से रिवर्सल लेने के बाद अगर ये कंपनी इससे ऊपर चली जाती है तो आप लोग थाउजेंड रुपीज़ तक की टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. अभी स्विंग ट्रेड कैसे लेना है वो भी मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। तो देखो गाइस, इस जोन के अंदर आप लोगों को कोई भी स्विंग ट्रेड प्लान नहीं करना है। ये है कंसोलिडेशन जोन या तो फिर नो ट्रेडिंग जोन। आइदर इसको नीचे गिरने दो या तो फिर इसके ऊपर क्लोजिंग करने दो। इसके बीच में भी मैं यहाँ पे रिवर्सल के टाइम पे आप लोगों को ट्रेड लेने के लिए मना करूँगा। बाकी अगर आप लोग अपने खुद के रिस्क से अपने खुद के रिस्क पे ट्रेड लेना चाहते हो तो ले सकते हो, लेकिन मैं मना करूँगा। मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि treat this zone as a consolidation zone और नो ट्रेडिंग जोन।
तो देखो गाइस, अगर ये कंपनी बाई चांस सात सौ साठ रुपये से नीचे गिर जाती है तो simply wait for the reversal from this support. जब कंपनी ऐसे रिवर्सल शो करेगी तब रिवर्सल के कंफर्मेशन के बाद आप लोग सात सौ साठ रुपये के टारगेट के लिए एक बहुत ही बढ़िया स्विंग ट्रेड प्लान कर सकते हो। स्विंग ट्रेड लेते टाइम स्टॉप लॉस लगाना भूलना मत। आप लोग स्टॉप लॉस अप्रॉक्सीमेटली छः सौ पच्चीस रुपये के आसपास भी लगा सकते हो, छः सौ पंद्रह रुपये के आसपास भी लगा सकते हो। अगर बहुत ही ज़्यादा लूज लगाना चाहते हो तो छः सौ दस के आसपास भी लगा सकते हो, लेकिन स्टॉप लॉस लगाना भूलना मत। स्टॉप लॉस आप लोगों को ज़रूर लगाना है। अगर स्ट्रिक्ट लगाना चाहते हो तो स्ट्रिक्ट लगाना, लूज़ लगाना चाहते हो तो लूज़ लगाना, लेकिन स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना। बाकी अगर ये कंपनी ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे देती है, मतलब अगर अपनी लास्ट 52 वीक हाई से ऊपर क्लोजिंग कर देती है, तो कंपनी ने इस रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग किया है, उसके कंफर्मेशन के बाद आप लोग थाउजेंड रुपीज़ की टारगेट के लिए एक बहुत ही बढ़िया स्विंग ट्रेड प्लान कर सकते हो स्टॉप लॉस अप्लाई करने के बाद। एंड एंट्री लेते टाइम स्टॉप लॉस लगाना भूलना मत, एंड कंफर्मेशन के बाद ही एंट्री आप लोगों को हमेशा लेना है, चाहे वो इंट्राडे ट्रेड हो या स्विंग ट्रेड। तो इंपॉर्टेंट लेवल्स आप लोगों के सामने हैं, तो अगर आप लोग चाहते हो तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो, कहीं पे नोट डाउन करना चाहते हो तो वो भी आप लोग कर सकते हो। तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं guys. Thanks for watching. And guys अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, जितना हो सके मैं डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। Thanks again for watching guys, bye guys, and definitely guys stay safe.